हे गाईस तो स्वागत आपका एक्सेलेंटल डॉक्टर नामा क्योट्यूब चैनल में तो गैस जैसा कि बहुत लोग मुझे कमेंट सक्साने में पूछ रहे थे कि प्राइवेट कॉलिज में एक्स्ट्रा चार्जेस के बारे में बताओ तो आज मैं प्राइवेट कॉलिज में सारे एक्स्टा चार्जेस के बारे में बताओंगा ये बताओंगा ये वो होते हैं या नहीं हमसे कौन-कौन से एक्स्टा चार्जेस किये जाते हैं कौन से नहीं किये जाते हैं मतलब सारे ऐसे मैं डीटेल बताओंगा और कौन से इंडिरेक्ली आपको देने ही पड़ते है हैं कौन से बहुत जरूरी ही देने पड़ते हैं मैं सब बताऊंगा प्राइवेट कॉलेज में कि कौन-कौन से एक्ट्रा चार्जेस पूरा उसका डेटेल में आपको इस वीडियो में पूरा बताने वालों तो आप इस वीडियो हैं वो तो एकतम प्रीइड लिया जाते हैं बाकि उसके अलावा कोई बी ऐसा एकट्राचर्जेस कोई बी प्रीके से आपको कोई एक्स्टाचर्ज रहाता किसी बी किसी भी किसी तकम कोई एक्स्टा चार्ज छार्ज जमक्राम양 उनकर देना पड़ेगा उसके अलावा कुई आपकोई एक्स चार्ज तेने पर सकते जैसे कि माल लग गया गया यह सब्धिन तो आपको वह जाएंगे तो आपको वह कोई इंडिसिप्लीन हरंकत की तो वहां पर फाइन लगने के आधार पर चार्ज देना पड़ जाएगा उसके बाद एक्स्टा चार्ज जो उसमें नहीं लिखे होते हैं वह जैसे कि आपको कॉपी अगर लेनी है यह मतलब यह आपको कॉलेस से कॉपी लेनी है तो आपको वो चार्जेस देने पड़ जाएंगे जैसा कॉपी बुक का मतलब पूरा कॉलेस से मिलता है तो कॉपी का चार्जेस उसके बाद आप जो ड्रेस लेते हैं कॉलेस से उसके बाद आप जो एपरेंट लेते हैं मतलब जो हमें एपरेंट मिल स्ट्रक्चर आपको 65 दिखा रहा तो ऐसा नहीं कि बढ़के 75 80 या 1 करोर तक चल जाएगा तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है कोई ऐसा खास एक्स्टा चार्ज नहीं होता है यह तो छोटा मोटा कॉपी किताब अगर आपको कॉलेज से लेना है तो यह मतलब आपको देने पड़ अगर आपको इससे और भी कुछ पूछ रहा है तो आप मेरे इस्टाग्राम हैंडल पर आके मुझसे पूछे मैं आपको बताओंगा या फिर आप कोई भी किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहते है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए मैं आपको कमेंट सेक्शन में जरू सोमाज के लिए